सो हे गाइस, अगर आपने CSC ID लिया हुआ है तो आपके पास जो है एक वॉलेट मिलता है csc के अंदर। जब भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं, मतलब ट्रांजैक्शन उसमें जो भी सुविधा यूज करते हैं, उसमें जो भी हमें अमाउंट पे करना पड़ता है वो हम अपने CSC wallet के माध्यम से, इंटरनेट या फिर यूपीआई के माध्यम से हमें जो है करना पड़ता है। तो उसमें जो है हमें csc की तरफ से एक वॉलेट मिलता है, हम उस पर डायरेक्ट ही पहले से पैसे ऐड कर लेते हैं और फिर हमें बाद में जो है अपने इंटरनेट या फिर वॉलेट भीम यूपीआई कहीं से भी, भी पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। वो हमारे वॉलेट से जो है हमारा एक पिन होता है, उसे डालने के बाद जो है हमारे पैसे जो है वॉलेट से कट जाते हैं। तो आप, आप अपने पैसे को जो है वॉलेट में रख सकते हैं और उसके बाद जो है आप किसी भी फॉर्म या आवेदन का जो है आप वहीं से पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि ई के Y C, P M E K Y C या फिर आयुष्मान कार्ड जब बनाते हैं तो आपको पेमेंट करना होता है तो आप डायरेक्ट ही वॉलेट से कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा कि आप जो है आपके पास अगर CSC ID पहले से है, अगर उसे आप चेंज करना चाहते हैं उसका पिन, या फिर आपके पास अभी नया CSC ID है अगर और आपने जो है पिन नहीं बनाया है अपने वॉलेट का, तो मैं उससे बताऊंगा कि आप किस तरीके से बना सकते हैं। हम यहां पर देख सकते हैं, मैं पहले दिखा देता हूं कि वॉलेट यहां पर देखेंगे, होम के नीचे सेकंड नंबर पर वॉलेट लिखा हुआ है और उसके नीचे समरी देख सकते हैं। यहां पर मैं खोल के दिखा रहा हूं, जो भी हमारे वॉलेट में पैसा होता है वो यहां पर दिखाई देता है। तो हम अब सिंपल सा बताएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ अकाउंट के ऑप्शन पे आएंगे और नीचे यहाँ पर प्रो, my profile देखने को मिलेगा। हम इस पर जो है क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें देख सकते हैं दो मेथड देखने को मिलता है my profile में। यहाँ पर चेंज पासवर्ड, मतलब अपने लॉगिन आईडी का पासवर्ड, मतलब जब भी हम डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन करते हैं उसका पासवर्ड, और एक मिलता है चेंज wallet pin, मतलब हम जो है इसका वॉलेट का पिन बनाना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अगर आपके पास पहले से ही ओल्ड पासवर्ड है, जैसे कि आपका पहले ओल्ड पासवर्ड आपने बना लिया था, तो यहाँ पर अगर चेंज करना चाहते हैं तो यस करिए, अन्यथा आपके पास कोई भी पासवर्ड नहीं है तो नो करिए। इसके बाद आपको जो है किसी भी माध्यम से एक में ओटीपी लेना होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करना होता है। उसके बाद ही आपके पास सॉरी उसके बाद ही आप जो है एक नया पिन बना सकेंगे। तो हम मोबाइल पे जो है ओटीपी लेंगे, हमारे मोबाइल पे जो है सिंपल सा एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को हम यहाँ पर जो है दर्ज कर लेते हैं। तो हमारे मोबाइल फ़ोन में जो है ओटीपी आ चुका है, हम इसे दर्ज कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ नेक्स्ट मतलब सॉरी सबमिट के बटन पर जो है क्लिक कर देंगे। Then हम इतना करने के बाद सबमिट करेंगे। इसके बाद जो है हमारे सामने इस तरीके का नेक्स्ट पेज आता है। अब हम यहाँ पर जो है अपना कोई भी छः अंकों का पिन सेट कर सकते हैं। हम यहाँ पर नीचे दिखा देते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप छः डिजिट का जो है एक पासवर्ड बना सकते हैं, जिसे हम wallet pin बोलेंगे। जब भी आप कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे या आवेदन करेंगे, पीएम ई के वाई सी या फिर आयुष्मान कार्ड का भी पेमेंट करेंगे, किसी भी चीज़ का पेमेंट करेंगे तो आपको यही पिन जो है वहाँ पर एंटर करना होता है। तो सबसे पहले जो है आपके csc डिजिटल सेवा पोर्टल का पासवर्ड दर्ज करना होता है। उसके बाद जो है हमें जो है वॉलेट का पिन दर्ज करना होता है। तो हम यहाँ पर छः अंकों का पिन जो है दर्ज करेंगे, उसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। देन इतना करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर पिन चेंज सक्सेसफुली, तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो है पिन सक्सेसफुली चेंज हो चुका है। तो दोस्तों आप इसी प्रकार से कर सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने csc के वॉलेट में जो है पैसे किस तरीके से ऐड कर सकते हैं। अगर आप अपने csc wallet में पैसे ऐड करना चाहते हैं और अपने csc ID का पासवर्ड मतलब लॉगिन आईडी का पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। हम यहाँ पर जो है वॉलेट में आएंगे, ऐड मनी करेंगे, मतलब अपने वॉलेट में जो है पैसे ऐड करेंगे। हम यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर जो है आप आईएमपीएस और नेफ्ट के माध्यम से कर सकते हैं। यहाँ पर डीजी पे देख सकते हैं, मतलब सारा जो भी इसका टर्म एंड कंडीशन है वो यहाँ से पढ़ सकते हैं। देन यहाँ से नीचे आएंगे, क्योंकि हम यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग उससे नहीं करने वाले, हम फ़ोन पे से करेंगे तो नीचे क्लिक करेंगे। देन थोड़ा सा वेट कर लेंगे, यहाँ पर जो है थोड़ा लोडिंग ले रहा है, हम थोड़ा सा वेट कर लेंगे। नेक्स्ट देख सकते हैं हमारे सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाता है। यहाँ पर आपको डेट और आपको जो है ऑर्डर नंबर जो है देखने को मिल जाता है। हम यहाँ पर अमाउंट दर्ज करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर जो है कुछ भी टाइप कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर हम नाम भी टाइप कर सकते हैं या कुछ भी टाइप कर सकते हैं। और इसके बाद जो है हम सबमिट के बटन पर जो है क्लिक करेंगे। देन इतना करने के बाद देख सकते हैं हम यहाँ पर जो है अपने ही चैनल का नाम जो है यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। देन इतना करने के बाद सबमिट करेंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा लिखा हुआ है इसमें प्लीज़ वेट, तो हम थोड़ा सा जो है वेट कर लेंगे। देन इसके बाद जो है देख सकते हैं यहाँ पर ये हमें जो है रीडायरेक्ट कर रहा है पेमेंट गेटवे पे, तो हमें थोड़ा सा वेट कर लेना है। देख सकते हैं ये हमें पेमेंट गेटवे पे ले चुका है। अब हम जो है यहाँ पर internet banking, credit card, debit card या यूपीआई के माध्यम से कर सकते हैं। मैं यूपीआई के माध्यम पर क्लिक करूँगा, देन यहाँ से हम फ़ोन पे के माध्यम से जो है पेमेंट करेंगे। तो देन थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर जो है अपना यूपीआई आईडी दर्ज कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर जो है अपना यूपीआई आईडी दर्ज कर लेता हूँ। देन उसके बाद हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। मैं यहाँ से फटाफट से जो है अपना यूपीआई दर्ज करने के बाद वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। देख सकते हैं वेरीफाई हो चुका है। देन प्रोसीड के बटन पे क्लिक करेंगे। देन थोड़ा सा वेट कर लेंगे। देख सकते हैं हमारे जो है फ़ोन पे फ़ोन पे पे जो है एक नोटिफिकेशन जाएगा। हम जो है वहाँ से पाँच सौ रुपये का जो है पेमेंट कर देंगे, अपना जो भी पिन है उसे डाल करके जी पेमेंट कर देंगे। देन थोड़ा सा वेट कर लेंगे। देख सकते हैं हमने पेमेंट जो है कर दिया है। थोड़ा सा वेट करेंगे, हम इसे ना ही बैक करेंगे ना ही रिफ्रेश करेंगे। हमें यहाँ पर जो है किसी भी प्रकार से छेड़खानी नहीं करनी है या फिर हमें किसी दूसरे टैब में भी नहीं जाना है। देख सकते हैं पेमेंट सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं टॉप एट सक्सेस, ये हमें जो है वापस से लॉग आउट कर देगा। अब हम इसे जो है दोबारा से लॉगिन करेंगे। तो मैं यहाँ पर आईडी पासवर्ड और कैप्चर डाल के लॉगिन कर लेता हूँ। आप भी यहाँ दोबारा से उसे लॉगिन कर लीजिए। देन अब हम देखेंगे, देख सकते हैं यहाँ पर फिर से जाएंगे वहीं और वॉलेट समरी पे क्लिक करेंगे, देन थोड़ा सा वेट करेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बैलेंस जो है काउंट हो रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है ऐड हो चुका है। तो दोस्तों आप इसी प्रकार से जो है पैसे को ऐड कर सकते हैं या अपने वॉलेट का पिन चेंज कर सकते हैं या फिर नया पिन बना सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इसी तरीके की वीडियोस को देखने के लिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।